आप अन्य फसलों की बुआई करके भी अधिक मुनाफा कमा सकते हैं, पर अगर आपके पास कम खेत है तो आप लोग अन्य फसलों की अपेक्षा किसान भाई इस गर्मी एक एकड़ या एक एकड़ से भी कम खेत से मात्र 35 से 40 दिन में लाखों रुपए कमाने का यह है टॉप कृषि मॉडल। किसान भाई, यदि आपके पास कम खेत है या आप सामान्य खेती करते करते थक गए हैं और इस गर्मी कुछ नया और कम पूंजी में बड़ा करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक ऐसा कृषि मॉडल जिसके तहत यदि आपके पास एक एकड़ खेत है या एक एकड़ से भी थोड़ा कम खेत है तो भी आप लोग इस कृषि मॉडल को अपनाकर मात्र 35 से 40 दिन में लाखों रुपए अपने खेत से कमा सकते हैं, वो भी बड़े ही आसानी से। आखिर इस कृषि मॉडल को अपनाकर आप इतने कम समय में इतना अधिक मुनाफा कैसे कमा सकते हैं, ये भी आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं विजय मौर्य और आप लोग देख रहे हैं YouTube channel number one Kheti Baadi। जो भी किसान भाई इस चैनल पे नए हैं या अभी तक जिन किसान भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि आप लोगों को ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही सटीक व व्यवहारिक जानकारियां समय समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसान भाई, जहां एक तरफ खाद, बीज, दवाई और सिंचाई के बढ़ते दाम की वजह से सब्जी वर्गीय फसलों को उगाने में लगने वाले लागत दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ गर्मियों के मौसम में ज़्यादातर सब्जी वर्गीय फसलों का बेहतर मंडी भाव ना मिल पाने से जिन किसान भाइयों के पास कम खेत है या जो किसान भाई कम क्षेत्रफल वाले खेत में सब्जी की खेती करते हैं, उन्हें कभी-कभार अपनी सब्जी वर्गीय फसलों में लगाई गई लागत को भी निकाल पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। उसका एक ही कारण है कि ज़्यादातर किसान भाई एक ही समय पर एक ही प्रकार की सब्जी को उगा लेते हैं और इस समस्या का एक ही निवारण है ये कृषि मॉडल। इस कृषि मॉडल के तहत किसान भाई, यदि आप लोगों के पास गर्मियों के मौसम में एक एकड़ खेत है या एक एकड़ से भी थोड़ा कम खेत है तो भी आप लोगों को सर्वप्रथम कुछ इस प्रकार से अपने खेत को छह भागों में बांट लेना है। तत्पश्चात खेत की अच्छी तरीके से तैयारी कर भाग एक में जो है आप लोगों को धनिया की बुआई करना चाहिए। किसान भाई, धनिया एक ऐसी फसल है जिसकी डिमांड देश के सभी मंडियों में वर्ष के बारहों महीना होती है, लेकिन यह अन्य मौसम की अपेक्षा गर्मियों के मौसम में बहुत ही अच्छे दाम पर बिकती है। उसका एक ही कारण है कि ज़्यादातर किसान भाई गर्मियों के मौसम में धनिया की खेती नहीं करते हैं, क्योंकि गर्मी के मौसम में धनिया के बीज को उगाना थोड़ा कठिन होता है। पर अगर यहाँ पर थोड़ा सा टेक्निकल तौर पर खेती की जाए तो धनिया की खेती भी गर्मी के मौसम में बड़े ही आसानी से करके बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कम क्षेत्रफल वाले खेत से कमा सकते हैं। किसान भाई, यदि आप लोग गर्मी में धनिया की खेती करना चाहते हैं और गर्मी में धनिया की खेती कैसे करें इसके बारे में भी अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो इसका ऑलरेडी पहले ही हमने वीडियो बना दिया है कि प्रचंड गर्मी में धनिया की खेती कैसे करें। इसके तहत किसान भाई, आप लोग जो है फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई महीने में धनिया की खेती बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और धनिया की फसल से बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। अगले नंबर की किसान भाई प्लॉट में आप लोगों को दूसरे नंबर पर मूली की बुआई करना है। किसान भाई, यदि आप लोग फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई महीने में मूली की बुआई करते हैं तो आने वाले 30 से 35 दिन बाद आप लोगों को पहली हार्वेस्टिंग देखने को मिलेगी। उस समय आप लोगों को अपनी मूली की फसल से बेहतर उत्पादन के साथ साथ जबरदस्त मंडी भाव देखने को मिलेगा। किसान भाई, मूली एक ऐसी फसल है जिसकी डिमांड देश के सभी मंडियों में वर्ष के बारहों महीना होती है, लेकिन गर्मियों के मौसम में अन्य मौसम की अपेक्षा बहुत ही अच्छे दाम पर बिकती है और इसे बहुत ही कम लागत लगाकर अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हैं। किसान भाई, अगर आप लोग प्रचंड गर्मी में मूली की खेती कैसे करें ये वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दिए गए लिंक पर क्लिक करके गर्मी में मूली की खेती कैसे करें इसके बारे में संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद किसान भाई, आप लोग को दो भाग में आपने यहाँ पर बुआई कर दी। उसके तत्पश्चात आप लोगों को 10 से 15 दिन बाद दो भाग में और जो है एक भाग में धनिया की खेती करना है और एक भाग में जो है आप लोगों को मूली की बुआई 10 से 15 दिन बाद फिर से कर देना है। ऐसा करने से किसान भाई आप लोगों की जो फसल है वो 10 से 15 दिन के बीच में जो गैप रहेगा, इससे आप लोगों के ऊपर जो मूली की फसल का या धनिया की फसल का हार्वेस्टिंग का लोड नहीं रहेगा और आप लोग लंबे समय तक अपनी धनिया और मूली की फसल का हार्वेस्टिंग करते रहेंगे, जिससे आप लोगों को बहुत ही अच्छा खासा रेट गर्मी के मौसम में मिलने वाला। तो धनिया की फसल जो है तीस रुपए किलो से लेकर डेढ़ सौ, दो सौ रुपये किलो तक बड़े ही आसानी से बिका था पिछले दो वर्षों में। अगर हम बात करें गर्मियों के मौसम में, वहीं अगर हम मूली की बात करें किसान भाइयों तो गर्मियों के मौसम में पिछले दो वर्षों में देखें तो हमें चालीस रुपए किलो से लेकर अस्सी रुपए किलो तक मूली का अच्छा खासा मंडी भाव देखने को मिला था। किसान भाई, ये सब्जी वर्गीय फसलें हैं, इसका रेट बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट होता रहता है। अगले नंबर पे किसान भाई पांचवें प्लॉट में आप लोगों को गर्मियों के मौसम में लाल वाली चौलाई की बुआई करना है। किसान भाई, अगर आप लोग गर्मी के मौसम में यानी फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई महीने में लाल वाली चौलाई की बुआई करते हैं तो पहली बात तो आप लोगों को 20 से 25 दिन में हार्वेस्टिंग देखने को मिलेगी और इस फसल में आप लोग धनिया और मूली की अपेक्षा भी बहुत ही कम लागत लगाकर इससे अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हैं। और यह गर्मियों के दिनों में पालक की अपेक्षा लाल वाली चौलाई का मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड होता है। इस प्रकार किसान में आप लोग जो है गर्मी के मौसम में लाल वाली चौलाई की बुआई करके बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, वो भी बहुत ही कम लागत में। इसके अलावा किसान भाई आप लोग छठे प्लॉट में आप लोग गर्मियों के मौसम में यदि आप लोग पुदीना की खेती करते हैं जिसकी चटनी बनाई जाती है, तो उस फसल से भी आप लोग बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि गर्मियों के मौसम में पुदीना का मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड देखने को मिलता है। किसान भाई अगर आप लोग पुदीना की खेती करते हैं तो मात्र जो है 25 से 30 दिन में हार्वेस्टिंग देखने को मिलेगा और इस फसल में भी बहुत ही कम लागत लगाकर आप लोग अच्छा खासा उत्पादन के साथ साथ बेहतर मंडी भाव ले सकते हैं। किसान भाई ये थी गर्मी के मौसम में कम क्षेत्रफल वाले खेत से अधिक मुनाफा कमाने का टॉप कृषि मॉडल। किसान भाई इसके तहत यदि आप लोग गर्मी के मौसम में खेती करते हैं तो आप लोग बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाई ऐसा भी नहीं कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ mooli dhaniya और चौलाई पुदीना की खेती ही करके गर्मी के मौसम में अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। आप अन्य फसलों की बुआई करके भी अधिक मुनाफा कमा सकते हैं, पर अगर आपके पास कम खेत है तो आप लोग अन्य फसलों की अपेक्षा यानी लौकी, तोरी, नेनुआ इत्यादि की अपेक्षा अगर आप लोग धनिया, मूली, लाल चौलाई और पुदीना की खेती करते हैं तो उन फसलों की अपेक्षा इन फसलों से अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाई वीडियो की जानकारी आप लोगों को कैसी लगी ये कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। किसान भाई आज की वीडियो में बस यहीं तक, फिर मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।